गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम सीखेंगे प्रेजेंट continuous tense तो इसका पहले स्ट्रक्चर हम देख लेते हैं। Subject is am are verb की first form plus I N G और other words okay this is the structure for example he is writing a letter ठीक है सब्जेक्ट है, ये इज़ हेल्पिंग वर्ब हो गई। राइट फ़र्स्ट फॉर्म है और I N G इसके साथ लग गया अ लेटर ओके अफर्मेटिव यानी कि पॉजिटिव वे में हम इसको ऐसे लिखेंगे he is writing a letter अगर हमने इसको नेगेटिव बनाना है तो कैसे बनाएँगे? He is not writing a letter हम नोट को यूज़ करेंगे। अगर इंटेरोगेटिव बनाना है तो क्या करेंगे? Is he writing a letter क्या वो पत्र लिख रहा है? तो हेल्पिंग वर्ब को हम पहले ले आएँगे। ओके अब यहाँ पर समझने वाली बात है आई के साथ हमेशा एम का यूज़ होगा। आई बात समझ में, यानी कि कंटिन्यूस टेंस में आपने आई के साथ एम का यूज़ करना है। ओके इसके अलावा नहीं करना। जैसे मैंने पीछे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस बताया था ना आपको आई अग्री ज़्यादातर क्या होता है स्टूडेंट्स क्या कहते हैं? I am agree students क्या बड़े भी, बड़ों के भी मुँह से निकल जाता है कई बार। I agree I am agree ठीक है? तो ये ध्यान रखना है कंटिन्यूस टेंस जो भी अभी हम कर रहे हैं तो उसके साथ हम आई के साथ एम का यूज़ कर रहे हैं, करेंगे। जैसे I am writing a letter okay he के साथ हम इसका यूज़ करेंगे क्योंकि सिंगुलर है। हेल्पिंग वर्ब क्या है? सिंगुलर है तो सब्जेक्ट भी सिंगुलर होगा। अगर सब्जेक्ट प्लूरल है, जैसे कि दे तो हेल्पिंग वर्ब हमारी क्या लगेगी? प्लूरल यानी कि आर का यूज़ करेंगे। दे के साथ आर का यूज़ करेंगे। ठीक है? फिर वही बात, जो इसके यूजेस होते हैं ना टेंस के, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। जो एप्लीकेशंस होती हैं, यानी कि यूजेस जो होते हैं, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इस पर ज़्यादा ध्यान देना है हमने, क्योंकि जितने आपको यूजेस आएँगे, आप उतने ही आप राइटिंग स्किल में उसको यूज़ कर पाओगे और उतने ही ज़्यादा आप अपनी स्पीकिंग स्किल्स में भी बोल पाओगे। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर प्रेजेंट कंटिन्यूस के बारे में आपको सिर्फ ये पता है फ़िलहाल ज़्यादातर स्टूडेंट्स को कि भाई जो अभी फ़िलहाल काम हो रहा है ना हमारी नज़रों के सामने कंटिन्यूस फॉर्म में, बस कंटिन्यूस टेंस वहीं पर काम आता है, लेकिन हमें उसके दूसरे यूजेस पता ही नहीं। ठीक है, अब जब हमें दूसरे यूजेस नहीं पता होंगे तो भाई हम उसके बारे में जानेंगे कैसे, लिखेंगे कैसे और हम बोलेंगे कैसे। तो आइए पता करते हैं एप्लीकेशंस, यूजेस। तो पहला यूज़ है इसका an action going on at the time of speaking. ये कॉमन है, ये सबको पता होता है, यानी कि बोलने के समय पर कोई काम हो रहा है उसकी नज़रों के सामने, उसके लिए हम प्रेजेंट continuous tense का यूज़ करते हैं। ओके, ये सबको पता है। दे आर प्लेइंग, यानी कि कोई बंदा देख रहा है सामने खेलते हुए किसी को, दे आर प्लेइंग, वे खेल रहे हैं। एक यूज़ तो ये हो गया। ओके, नेक्स्ट, अब हमारे पास कुछ वर्ड्स हैं जैसे now, at present, at the moment, this morning, currently, this evening, है ना। इनके साथ हम present continuous tense का यूज़ करते हैं। इन वर्ड्स को आपने ध्यान में रखना है। For example, he is reading a book now, अब वो किताब पढ़ रहा है। दूसरा use, it is used for temporary actions, यानी कि टेम्परेरी यानी कि कुछ समय के लिए के जो एक्शंस होते हैं ना, उसके लिए भी हम present continuous tense का यूज़ करते हैं। For example, he is living in a rented room, मतलब रेंटेड रूम में रह रहा है, इसका मतलब टेम्परेरी रह रहा है। एक साल रह लेगा, दो साल रह लेगा, फिर कहीं और चला जाएगा, ठीक है ना। नॉर्मली ऐसा ही होता है, ठीक है ना। रेंटेड रूम में परमानेंट नहीं रहते लोग, तो ये क्या है, टेम्परेरी हो गया, ठीक है। He is studying mathematics these days, आजकल वो मैथमेटिक्स को स्टडी कर रहा है। अब ऐसा तो है नहीं वो हमेशा ही पढ़ता रहेगा, पूरी ज़िंदगी पढ़ता रहेगा, यानी कि these days आजकल, यानी कि टेम्परेरी एक्शंस के लिए भी हम present continuous का यूज़ करते हैं। Okay, it is use to denote fixed programme और प्लान इन नियर फ्यूचर, यानी कि इसको कहाँ हम यूज़ करते हैं, फ्यूचर में हमारा कोई फिक्स्ड प्लान हो, यानी कि हमारा प्लान है कि हमने ये काम करना है और वो फिक्स्ड हो हमारा, तो present continuous का हम यूज़ करते हैं। कैसे, he is going to home, he is going home tomorrow, यानी कि कल वो घर जा रहा है, यानी कि उसका कल का यानी कि फ्यूचर का एक फिक्स्ड प्रोग्राम है कि वो घर जा रहा है। He is leaving for Delhi next week, यानी कि उसका नेक्स्ट वीक का क्या प्लान है, दिल्ली जाने का, यानी कि फिक्स्ड है उसका प्रोग्राम, तो हम present continuous tense का यूज़ कर सकते हैं। He is leaving for Delhi next week. He is performing this evening, यानी कि आज शाम वो परफॉर्म करने जा रहा है, ठीक है। तो नियर फ्यूचर में जो फिक्स्ड प्रोग्राम होते हैं present continuous tense का हम यूज़ करते हैं, ठीक हो। इनको अच्छे से सीख लेना इनका, और यूज़ आप अपनी राइटिंग स्किल्स में और अपनी स्पीकिंग स्किल्स में भी करना है आपको, ठीक है, तभी ध्यान में रहेंगे ये टेंस। दिक्कत यही है कि हम इनके जो यूजेस होते हैं, पहली बात तो हमें पता ही नहीं होता यूजेस का। अब जब हमें पता लग गया यूजेस का, तो हम अपनी राइटिंग स्किल्स में और अपनी स्पीकिंग स्किल्स में हम इसको यूज़ नहीं करते, तभी दिक्कत आती है हमें। नेक्स्ट, ये जो नोट है, tonight, tomorrow, next day, next night, next moment, next week, next month, next year, this morning, this evening, four o'clock, five P M, ठीक है। ये क्या है, नियर फ्यूचर को क्या करते हैं, डिनोट करते हैं, यानी कि आने वाला जो फ्यूचर है, है ना, उसको डिनोट करते हैं, उसके बारे में बताते हैं ये सारे वर्ड्स। तो इन सारे वर्ड्स का ध्यान रखना आप, ठीक है। तो इसको present continuous tense में हम इसको यूज़ कर सकते हैं।
It is used to denote intention और likelihood and has an element of future. इसका मतलब इंटेंशन का मतलब क्या है? इरादा। लाइकली को, लाइकलीहुड का मतलब होता है संभावना, यानी कि ये संभावना बताने के लिए और हमारा इरादा बताने के लिए यूज़ किया जाता है। और इसके अंदर क्या शामिल होता है? एक छोटा सा फ्यूचर का तत्व, एलिमेंट शामिल होता है। कैसे? एग्जाम्पल से सीखते हैं हम। I am going to see my uncle, यानी कि अब मैं अपने अंकल को देखने जा रहा हूँ, ठीक है। तो मेरी ये इंटेंशन होगी, मेरा इरादा है कि भाई मैं अंकल को देखने जा रहा हूँ, ये मेरा इंटेंशन, इरादा हो गया। He is going to fall, अरे वो तो गिरने वाला है, he is going to fall, यानी कि उसने कुछ ऐसे व्यक्ति को देखा हो जो गिरने वाला हो, लाइकलीहुड यानी कि उसकी गिरने की संभावना है, likelihood. Okay, it is use to denote continued increase और डिक्रीज, मतलब ये उस समय यूज़ किया जाता है जब किसी चीज़ में इंक्रीज मतलब बढ़ोतरी हो रही हो या फिर डिक्रीज या फिर कमी हो रही हो। इस चीज़ को बताने के लिए भी हम प्रेजेंट continuous tense का यूज़ करते हैं। जैसे his health is gradually deteriorating, मतलब उसकी जो सेहत है धीरे धीरे ख़त्म हो रही है, बद से बदतर। डिटीरियोरेटिंग मतलब होता है बद से बदतर हो रही है। The number of students is increasing, यानी कि जो विद्यार्थियों की जो संख्या है वो बढ़ती जा रही है, इंक्रीजिंग, डिटीरियोरेटिंग, ठीक है ना। इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग के साथ हम प्रेजेंट continuous tense का यूज़ करते हैं। नाउ अब देखो ये नेक्स्ट रूल समझ सकते हैं, या फिर कुछ ऐसे वर्ड्स हैं हमारे पास जो हम सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही यूज़ करते हैं, लेकिन हमारे पास कुछ एक्सेप्शंस होती हैं। अगर इन वर्ड्स का यूज़ किसी खास कॉन्टेक्स्ट में किया जाता है, ठीक है, तो इसके साथ हम I N G का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर फील को आपने is used in the sense of touch और एग्जामिन, अगर फील को आप टच के रूप में या फिर एग्जामिन के रूप में इस्तेमाल कर रहे हो तो हम कैसे करेंगे? For example, the doctor is feeling his pulse, ठीक है, तो यहाँ पर हम I N G का यूज़ कर सकते हैं। The doctor is feeling his pulse, यानी कि उसकी नब्ज देख रहा है। If feel is use to find something by touching, यानी कि अगर फील का यूज़ करना हो, इस वर्ड का यूज़ करना हो, जैसे आपने कोई चीज़ टटोलनी हो, कुछ चीज़ ढूंढनी हो अंधेरे में फॉर एग्जांपल, ठीक है, उसके लिए हम I N G लगा सकते हैं। He was feeling for the chair in the dark, मतलब अंधेरा था इसलिए वो अंधेरे में उसे दिख तो रहा नहीं था, तो वो हाथों से क्या है टटोल रहा था, तो उसे बोलते हैं हम feeling for the chair. If see is used as meet by appointment, अगर सी का यूज़ किस रूप में किया जाए, किसी से अपॉइंटमेंट लेनी है जैसे डॉक्टर वगैरह से, अगर उस रूप में किया जाए तो हम I N G का यूज़ करेंगे। कैसे? He is seeing the doctor today, यानी कि आज वो डॉक्टर को दिखाएगा।
If hear is used in the sense of court hearing, अब देखो हियर है ना, अगर इसको किस सेंस में हम यूज़ करते हैं, जो अदालतों में सुनवाई होती है, कोर्ट हियरिंग होती है, तो उसमें हम आई एन जी का यूज़ करेंगे। जैसे द जज इज़ हियरिंग द केस, ठीक है, केस सुन रहा है जज। If think is used in the sense of reflecting some idea, अगर थिंक को किस रूप में यूज़ किया जाए, किसी चीज़ को सोचने के बारे में, कोई आइडिया, कोई विचार के बारे में सोचने के बारे में हम इसको यूज़ करते हैं थिंक को, तो उस केस में क्या होगा, he is thinking to go to his village, यानी कि वो अपने विलेज जाने की सोच रहा है, ठीक है, तो आई एन जी का यूज़ करेंगे हम। If appear is used in the sense of to come before the public, अगर अपीयर को हम किस सेंस में यूज़ करें कि हमने जनता के सामने आना है, पब्लिक के सामने आना है, तो हम अपीयरिंग लगाएँगे। जैसे the actor is appearing before the spectators, यानी कि जो देखने वाले जो स्पेक्टेटर्स हैं उनके सामने वो अपीयर हो रहा है, ठीक है ना। If appear is used in the sense of publishing a book, ठीक है ना, अगर इसको बुक पब्लिश के सेंस में यूज़ किया जाए तो हम क्या यूज़ करेंगे, he is appearing his new book, इसका मतलब है he is publishing his new book, यानी कि वो अपनी बुक को पब्लिश करवा रहा है। If taste is used as to test the flavour of, he is, जैसे टेस्ट का किस रूप में यूज़ करें, टेस्ट द फ्लेवर ऑफ, किसी फ्लेवर को टेस्ट करने के लिए, जैसे टेस्ट करते हैं ना, ठीक है। He is tasting the milk shake, वो मिल्क शेक को क्या कर रहा है, टेस्ट कर रहा है। Okay, so these are the applications of present continuous. मैं फिर बता रहा हूँ आपको, इस यूजेस को, इसकी एप्लीकेशंस को अच्छे से पढ़ना, अच्छे से समझना, तभी आप इसको सही से इस्तेमाल कर पाओगे। Okay, I hope you understand. Thank you so much for watching this video. Like, share and subscribe. Have a nice time.